हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel brothers classes में। तो दोस्तों, राजस्थान पशुधन सहायक की जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए राजस्थान के पशु गणना के जो आंकड़े हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि यदि आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें। और Rajasthan GK से संबंधित जितने भी टेस्ट पेपर हैं वो हमने अपलोड कर रखे हैं और डेली डेली उनके टेस्ट होते हैं। तो सुबह ग्यारह बजे और दोपहर तीन बजे उनके टेस्ट लेना ना भूलें। और कल से बाद में आपके सर्जरी एनाटॉमी के टेस्ट स्पेशल चालू होंगे तो वो टेस्ट सीरीज भी लेना ना भूलें। और जो साथी हमारे watsapp group या TELEGRAM CHENAL पे ज्वाइन नहीं हुआ है तो वो जल्दी से ज्वाइन हो जाए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज राजस्थान के पशु आंकड़े हैं उनके बारे में बात करेंगे। काफ़ी सारे साथी हैं जिनको ये नहीं पता है अभी तक भी कि राजस्थान के पशु जो आंकड़े हैं उनके क्या क्या आंकड़े हैं। तो चलिए दोस्तों आज बात करते हैं हम राजस्थान के पशु गणना की। तो शुरुआत करते हैं हम राजस्थान के पशु गणना के बेसिक आंकड़ों से। तो राजस्थान की जो नवीनतम पशु गणना थी वो आपके 20वीं पशु गणना थी। इसका पीडीएफ है वो आपको TELEGRAM CHENAL पे मिल जाएगा, बाद में कल मिल जाएगा इसका पीडीएफ। तो चलिए दोस्तों यह पशु गणना है वो 2019 के अंदर पूरी हो गई थी। जो बेसिक चीज़ें हैं वो पहले देख लेते हैं कि गणना है वो किस प्रकार हुई थी और कब सर्वप्रथम गणना कब हुई थी, आज़ादी से पहले, आज़ादी के बाद में पहली गणना कब हुई थी, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी देख लेते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और पूरा देखें। और 10 अक्टूबर से प्रारंभ हुई थी ये गणना, 10 अक्टूबर 2018 को, और 16 अक्टूबर 2019 को इसका जो डाटा है वो पेश कर दिया गया था। अब जो इसकी यह गणना है वो आपके राजस्व विभाग अजमेर व पशुपालन विभाग ने इसकी गणना को पूरा किया था। और 2012 में 19वीं पशु गणना कंप्लीट हुई थी। 2012 के अंदर है वो 19वीं पशु गणना है वो कंप्लीट हुई थी। अब ये 2019 के अंदर ये 20वीं पशु गणना। और सर्वप्रथम पशु गणना की बात करें तो वो आपके सर्वप्रथम पशु गणना है वो दो हज़ार उन्नीस से दो सॉरी उन्नीस सौ उन्नीस से अप्रैल 1920 तक चली थी। जो प्रथम पशु गणना थी वो आपकी, जो पहली बार पशु गणना हुई थी वो आपकी, यह आंकड़ा पूछा नहीं जाता है लेकिन कभी कभार एग्जाम में आ जाता है। तो चलिए आज़ादी के बाद की जो प्रथम पशु गणना है वो आपके 1951 में हुई थी और वो सातवीं पशु गणना थी जिसमें 2.46 करोड़ पशु थे ऑल राजस्थान में, 2.46 करोड़ पशु। अब बात करते हैं आगे, तो राजस्व मंडल की स्थापना है वो कब हुई थी आपके उन्नीस सौ उनपचास को। उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान राजस्व मंडल की स्थापना हुई थी और पशुपालन विभाग की स्थापना है वो आपके उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। अब बात करते हैं पशु गणना में जो आपके प्रथम स्थान पर आता है वो आता है आपके यूपी, और दूसरे स्थान पर आता है राजस्थान, और तीसरे स्थान पर रह जाता है आपके गुजरात। और चौथ ये तीन स्थान है वो आपको पूछे जा सकते हैं। राजस्थान के बारे में ध्यान रखना है तो राजस्थान दूसरे स्थान पर आता है पशु गणना के अंदर।
अब बात करते हैं नवीनतम पशु गणना में कुल राजस्थान में टोटल कितने पशु थे, तो वो छप्पन पॉइंट आठ मिलियन पशु थे। तो पशु गणना में बढ़ोतरी हुई है, छप्पन पॉइंट आठ मिलियन है। अब देखते हैं कि किस प्रकार कितना किस पशु का आंकड़ा है। तो राजस्थान में 20वीं पशु गणना के अकॉर्डिंग जो आंकड़ा है वो आपको बता देता हूं। तो इसमें गायों की जो संख्या है राजस्थान पशु गणना में, तो गायों की संख्या है वो आपके थी एक पॉइंट तीन नौ लाख, गायों की संख्या है एक पॉइंट तीन नौ लाख। और इसमें जो वृद्धि हुई है वो आपके चार पॉइंट इकतालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। एक पॉइंट उनचालीस लाख गायें हैं, इसमें से आपके चार पॉइंट इकतालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है इस बीसवीं जनगणना के अंदर, सॉरी बीसवीं पशु गणना के अंदर। अब भैंसों की संख्या बात करें तो भैंसों की ये एक पॉइंट सैंतीस लाख, जिसमें आपके पाँच पॉइंट तिरपन प्रतिशत की वृद्धि हुई है और इसका देश में दूसरा स्थान है। और गायों की बात करें तो गायों का राजस्थान में, राजस्थान का छठवां स्थान है भारत के अंदर। अब बात करते हैं भेड़ की संख्या की, तो भेड़ की संख्या है वो आपके 79 लाख है, जिसमें बारह पॉइंट नाइन परसेंट की जो है आपके कमी आई है और देश में इसका स्थान है चौथा, चौथे स्थान पर है राजस्थान भेड़ों की संख्या में। अब बात करते हैं बकरी की संख्या में, तो बकरी की संख्या में वो आपके बीस पॉइंट आठ चार मिलियन संख्या है और इसमें लगभग दो करोड़ के समथिंग है बकरियों की संख्या, जिसमें कमी आई है आपके तीन पॉइंट इक्यासी प्रतिशत की कमी आई है। आपके आंकड़े नोट जरूर कर लेना याद, यही आंकड़े पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। और देश में राजस्थान का प्रथम स्थान है बकरियों की संख्या में। अब बात करते हैं घोड़ों की संख्या में, तो घोड़ों की जो संख्या है जीरो पॉइंट चौंतीस लाख संख्या है घोड़ों की राजस्थान के अंदर, जिसमें कमी आई है काफ़ी, दस पॉइंट पिचासी प्रतिशत की कमी आई है राजस्थान के अंदर। और देश में तीसरे स्थान पर राजस्थान है घोड़ों की संख्या के अंदर। अब बात करते हैं ऊँटों की संख्या के बाद, तो ऊँटों की संख्या है वो आपके दो पॉइंट एक तीन लाख है। ऊँटों की संख्या राजस्थान में कितनी है, दो पॉइंट एक तीन लाख। और इसमें कमी की बात करें तो वो आपके चौंतीस पॉइंट उनसत्तर प्रतिशत की कमी आई है और देश में अभी भी राजस्थान प्रथम स्थान पर है ऊँटों के संख्या में। अब बात करते हैं गधों की संख्या की, तो गधों की संख्या है वो राजस्थान में जीरो पॉइंट दो तीन लाख है, जीरो पॉइंट दो तीन लाख वो है गधों की संख्या है, जिसमें गधों की संख्या में राजस्थान में काफ़ी कमी आई है। और अच्छी बात है गधों की संख्या में कमी आई है, लेकिन हम अलग आंकड़े से देखते हैं तो इसमें इकहत्तर पॉइंट तीन प्रतिशत की कमी है वो राजस्थान में गधों की आई है और प्रथम स्थान में है देश में, देश में प्रथम स्थान पर है राजस्थान गधों के मामले में। अब सूअरों की संख्या की बात करें तो सूअरों की संख्या है आपके एक पॉइंट एक पॉइंट चौवन लाख, एक पॉइंट चौवन लाख है सूअरों की संख्या, जिसमें चौंतीस पॉइंट आठ सात प्रतिशत की कमी आई है आपके। अब बात करते हैं मुर्गियों की संख्या की, तो मुर्गियों की संख्या की बात करें तो मुर्गियों की संख्या है चौदह पॉइंट छः मिलियन और इसमें जो वृद्धि हुई है वो आपके हुई है बयासी पॉइंट तेईस प्रतिशत की वृद्धि हुई है पिछली गणना के अकॉर्डिंग, और देश में स्थान है सत्रहवां स्थान है मुर्गियों की संख्या में राजस्थान का। अब इसमें जो मेन चीज़ है वो वृद्धि किस में हुई है और कमी किस में हुई है, तो गाय, भैंस और मुर्गी की संख्या में वृद्धि हुई है और बाकी की सब की संख्या में कमी हुई है। तो यह बात आप जरूर याद रखना। अब बात करते हैं भारत में राजस्थान का स्थान। अब भारत में जो राजस्थान का स्थान है वो एक बार आप विस्तार से देख लीजिएगा। प्रथम स्थान पर कौन-कौन से आते हैं, ऊंट, बकरी और गधे। दूसरे स्थान की बात करें तो दूसरे स्थान पर आती है भैंस। तीसरे स्थान पर बात करें तीसरा स्थान है घोड़े का, और चौथे स्थान की बात करें तो चौथा स्थान है आपके भेड़ का, और छठा स्थान है गाय का, और सत्रहवां स्थान है आपके मुर्गी का। अब बात करते हैं भारत का। उससे पहले एक बार पशु घनत्व देख लीजिए। सर्वाधिक पशु है वो कहाँ पर हैं, वो आपके दौसा में पाए जाते हैं, और न्यूनतम पशु हैं वो आपके जैसलमेर में पाए जाते हैं। अब भारत में जो आंकड़े हैं, भारत के पशु आंकड़े हैं, उनके बारे में देख लेते हैं। तो गाय के बारे में बात करते हैं तो एक सौ बारानवे पॉइंट पाँच मिलियन गायों की संख्या है, जो विश्व का छठा स्थान प्राप्त है भारत को गायों की संख्या के मामले में। अब भैंसों की संख्या की बात करें तो एक सौ नौ पॉइंट नौ मिलियन है वो भारत में है और दूसरा स्थान विश्व में प्राप्त कर लिया है। अब तीसरे बात करें तो तीसरी है नस्ल हमारे पास भेड़, जिसकी संख्या है चौहत्तर पॉइंट तीन मिलियन और चौथा स्थान है भारत का विश्व के अंदर। अब बात करते हैं हम बकरी की संख्या की, तो बकरी की संख्या है एक सौ अड़तालीस पॉइंट नौ मिलियन और प्रथम स्थान है विश्व के अंदर। अब मुर्गी की संख्या की बात करें तो मुर्गियों की संख्या है आठ सौ इक्यावन पॉइंट आठ मिलियन और सातवां स्थान प्राप्त किया है विश्व के अंदर, सातवां स्थान पर है भारत। अब ऊँटों की संख्या की बात करें तो ऊँटों की संख्या है जीरो पॉइंट तीन मिलियन और प्रथम स्थान पर है इंडिया विश्व में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो चैनल पर नहीं है वो सब्सक्राइब कर ले, LSA के लिए स्पेशल क्लासें हैं वो आपकी सुचारू रूप से चालू रहेगी। तो जय हिंद, जय भारत।